Hey hello everyone, so आज से हम लोग ज्योमेट्री स्टार्ट करने वाले हैं। I hope आपने अब तक सारी क्लासेस देख ली है। अर्थमेटिक Prime Time 2.0 में कंप्लीट हो चुका है। एडवांस में सबसे पहले हमने ट्रिग्नोमेट्री किया, फिर हाइट एंड डिस्टेंस किया, फिर अलजेब्रा किया और अभी हम ज्योमेट्री स्टार्ट कर रहे हैं। ओके, ज्योमेट्री में कैसे कैसे चलने वाला है मैं आपको बता दूं। सबसे पहले हम करने वाले हैं lines and angles, lines and angles, फिर हम करेंगे ट्रायंगल, फिर हम करेंगे सर्कल, फिर हम करेंगे क्वाड्रिलेटरल, फिर हम करेंगे प्रिज्म और पिरामिड। हालांकि प्रिज्म और पिरामिड you can say कि ये मेंसुरेशन का टॉपिक है तो ये मेंसुरेशन में चले जाएगा, ये इसमें नहीं आएगा, ये मेंसुरेशन में आ, आ जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली ये चार टॉपिक है जो अभी हम करने वाले हैं और ऑन एन एवरेज आप एक्सपेक्ट करो कि ये आपका महीना खा जाएगा। ठीक है, महीना एज इन मैं पेड कोर्स के लिए बता दूं, लाइंस एंड एंगल्स की दो वीडियोस आने वाली है, ट्रायंगल में एटलीस्ट बारह वीडियोस आएंगी फॉर now, घट बढ़ सकता है एक दो। सर्कल के लिए भी मुझे लग रहा है आठ से दस वीडियोस मिनिमम आएगी और क्वाड्रिलेटरल में एट मे बी चार से छह वीडियोस तो आएंगी ही आएंगी। तो कुल मिला के आप देख रहे हो कि करीब अट्ठाईस तीस क्लासेस है। तो मंडे से लेके सैटरडे तक, अब से मतलब हर आ, मतलब वीक सिर्फ संडे को आपको रेस्ट मिलेगा और बाकी दिन क्लासेस आपकी चलती रहेगी। और ये ऐप पर, और जो बच्चे हमारे यूट्यूब से हमें देख रहे हैं इनका हाफ कर दो, इतना आपको मिलेगा। यानी जो भी बेसिक्स है वो यहाँ जरूर मिलेगा, उसके बाद जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस है वो आपको यहाँ नहीं मिलेगा। उसके लिए आइदर आप कोई एक बुक परचेज करो या आप हमारे कोर्स में एनरोल कर सकते हो। अगर आपके पास कोई ऑलरेडी बुक है तो आप उससे भी कर सकते हो। इन फ्यूचर अगर कोई बच्चा देख रहा है दो हज़ार पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस आई, क्योंकि ये यही रहने वाला होता है, ये वीडियोज ऐसे ही चलता रहता है, उस समय भी आप मेरे उस समय का जो कोर्स होगा उससे इनरोल होना, क्योंकि वो और ज्यादा अपडेटेड होगा। तो I hope यहां तक कोई दिक्कत नहीं, आपको पता चल चुका है, तो तैयार रहना। लाइंस एंड एंगल्स की आ, के क्लासेस में आज मैं आपको पूरा बेसिक्स बता दूंगा कि क्या होता है लाइन एंड एंगल, कैसे ये वर्क करता है। Then हम इसके पंद्रह क्वेश्चंस करेंगे और फिर होमवर्क में आपके तीस क्वेश्चंस दे रखे हैं, वो जरूर कर लेना। क्लासेस की पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel maths by Abhinav Rajput और मुझसे जुड़ने के लिए Instagram maths by Abhinav Rajput पे जरूर कनेक्ट हो जाना। वहां पे आपको सारी डिटेल्स, हर एग्जाम से रिलेटेड और हर चीज का इंफॉर्मेशन वहां मिल जाएगा। Thank you so much. अब हम क्लास स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत हो गई बातें, दो मिनट देना मुझे।
ओके सॉरी, विंडो क्लोज कर रहा था मैं। देखो सबसे पहले बात करते हैं पॉइंट। पॉइंट क्या होता है? बेसिकली पॉइंट इज समथिंग जिसका ना ही लेंथ है, ना ही ब्रेथ है, ना ही हाइट है, कुछ भी नहीं है। बेसिकली देखो इसको हम बोलेंगे पॉइंट। अगर आपसे पूछे इसकी लंबाई कितनी है, कैसे मेजर, नहीं मेजर कर पाओगे, ना ब्रेथ ना हाइट। तो ये क्या होता है, ये पॉइंट होता है। और जब आप बहुत सारे पॉइंट्स बना देते हो, बहुत सारे पॉइंट्स बना देते हो, point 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 point, और इन सबको मिला देते हो ना, तब बनता है लाइन, जिसको हम हिंदी में कहते हैं रेखा। पॉइंट जिसका ना लेंथ है ना ब्रेथ है, ठीक है। जो लाइन होता है ना बेसिकली <clears throat> ये एक रेखा है जिसकी लेंथ होती है बट ब्रेथ और हाइट नहीं होती, ध्यान रखना। ओके, लाइन की खासियत क्या होती है ना, इसका कोई एंड पॉइंट नहीं होता। जैसे मैंने ये लिख दिया ना, ये आगे कहीं पे भी जा सकता है, इधर भी कहीं पे भी जा सकता है, इसको हम क्या बोलेंगे, लाइन। ये खत्म नहीं होता, ये रेखा है, ये खत्म नहीं होता, ये आगे भी कितना जा सकता है, पीछे भी कितना जा सकता है। अगर मैं लाइन के दोनों साइड एक बिंदु डाल दूं ना, दैट मींस कि ये एंड हो गया, ये अब उधर नहीं जा सकता, ये अब इधर नहीं आ सकता। तो इसको हम क्या बोलेंगे, लाइन सेगमेंट। क्या बोलेंगे इसको हम, लाइन सेगमेंट। ये एक्सपोर्ट भी अभी होना था, दो मिनट देना मुझे। तो अगर मैं दोनों साइड बिंदु डाल दूं और इसको एंड कर दूं तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा लाइन सेगमेंट यानी रेखाखंड। बेसिकली इनका एंड पॉइंट होता है, इधर भी और इधर भी, दोनों साइड से एंड पॉइंट है इसका। ओके, अगर मैं ये ऐसे बना दूं, इसको हम बोलेंगे रे। इसको क्या बोलेंगे, रे। रे यानी कि किरण। किरण बोले तो ये आपको रास्ता दिखा रहा है एक तरह से, किरण की तरह ये एक रास्ता दिखा रहा है आपको, इसको हम रे बोलेंगे। बेसिकली एक साइड से ये लाइन सेगमेंट होता है, दूसरे साइड से बेसिकली एक तीर जैसा लगेगा। दैट मींस कि ये इधर कितना भी जा सकता है लेकिन इधर नहीं जा सकता, तो हम इसको क्या बोलेंगे, रे। क्या बोलेंगे इसको, रे। आई होप क्लियर होगा यहां तक। Point, line, line segment, ray. अब आ जाते हैं प्लेन। प्लेन यानी समतल। बेसिकली कोई भी फिगर जिसका लेंथ और ब्रेथ तो है लेकिन हाइट नहीं है। आप जिस पे खड़े हो ये भी समतल होता है, ये प्लेन होता है। ये जो आप देख रहे हो ना, ये भी एक प्लेन है, ठीक है। अब आप एज्यूम करोगे ना तो एक जो कागज का पन्ना होता है ना, हमेशा उसको हाथ में लगाओ, उसको प्लेन बोलोगे आप, ठीक है। आप गौर से देखना, उसकी लेंथ है, ब्रेथ है, लेकिन हाइट नहीं है, क्योंकि ये टू डी फिगर है। टू डी फिगर में हाइट नहीं होता है, टू डी फिगर में हाइट नहीं होता है। तो आई होप क्लियर होगा प्लेन या समतल क्या होता है, ठीक है। एक बार फिर से देख लो, पॉइंट यानी बिंदु, बेसिकली ये बिंदु है जिसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट नहीं है। Basically it is not measurable, इसको आप ना इसको मेजर नहीं कर सकते हो। लाइन होता है बेसिकली जब बहुत सारे पॉइंट्स को मिला देते हो तो लाइन बन जाता है। लाइन सेगमेंट होता है उस लाइन का जिसका एंड है, लाइन सेगमेंट कहलाएगा। रे होता है एक साइड से लाइन सेगमेंट, यानी एक साइड से एंड है, दूसरे साइड से एंड नहीं है, तो वो रे है। प्लेन हो गया जिसका लेंथ या ब्रेथ है लेकिन हाइट नहीं है। ओके, पैरेलल लाइन या समानांतर रेखाएं क्या होती है? बेसिकली दो लाइन, दो लाइन जब एक दूसरे को कभी टच नहीं करती उसको हम कहते हैं समांतर रेखाएं यानी पैरेलल लाइन। बेसिकली ये दोनों क्या है? दीज आर पैरेलल लाइंस, ठीक है। और पैरेलल लाइंस की खासियत क्या होती है? They do not intersect at any point, ये कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करते हैं और इनके बीच में ना हमेशा डिस्टेंस सेम रहेगा, हमेशा डिस्टेंस सेम रहेगा। जैसे यहां अगर 10 फीट है तो इधर भी 10 फीट होगा और इसको आगे लेके चले जाओ यहां पे भी 10 फीट होगा। तो दो रेखाओं के बीच में, दो पैरेलल लाइंस के बीच में हमेशा ध्यान रखना डिस्टेंस सेम होता है। ओके, हमेशा डिस्टेंस सेम होता है। आई होप क्लियर हो गया, क्लियर है पैरेलल लाइंस क्या हो या समानांतर रेखाएं। जब भी इन फ्यूचर आपको पैरेलल लाइंस बने दैट मींस कि ये और ये है। फॉर एग्जांपल मान लो आपको दे देगा एक ट्रायंगल है ए बी सी, दो पॉइंट है डी और ई, ए बी पे है डी और ई है बी सी पे, ए है सॉरी ई है ए सी पे। अब ये बोल दे कि डी ई पैरेलल है बी सी से, दैट मींस कि ये और ये एक दूसरे से पैरेलल है, इनके बीच में यहां जितना डिस्टेंस है उतना ही यहां, उतना ही यहां, उतना ही यहां, उतना ही यहां, ठीक है। और एक चीज ध्यान रखना, parallel line never intersect each other. SSC में तो यही पढ़ाया जाता है कि पैरेलल लाइन कभी इंटरसेक्ट नहीं होता। नोट करके इसको भूल जाना जो मैं अभी बताने वाला हूं। Parallel line do intersect each other but at infinity. ये दोनों एक दूसरे को इन्फिनिटी पे टच करता है। ये मैथमेटिक्स ऑनर्स वाले बच्चों को पता होगा, ठीक है। वो कभी मन में लगे नहीं नहीं सर होता है होता है, वो हमें भी पता है, ठीक है, वो MATHS हमने भी पढ़ी है। बट यहां पे पैरेलल लाइन कभी इंटरसेक्ट नहीं होता, आपको यही ध्यान रखना है, ठीक है। पैरेलल लाइन कभी इंटरसेक्ट नहीं होता, ओके। हाँ, हालांकि कभी किसी से बहस करना उनको बोल देना इंफिनिटी पे टच होता है। आगे देखो परपेंडिकुलर लाइंस। परपेंडिकुलर लाइन क्या होता है?
जब दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है ना, अब जैसे दो लाइन है, मैंने एक लाइन ये बना दिया, एक ये बना दिया, एक ये बना दिया, एक ये बना दिया। अब देखो खासियत क्या है, ये जो एंगल है ना, ये 180 से ज्यादा है, ये सॉरी हाँ ये 180 से ज्यादा है, 90 से आ, ज्यादा है, ये 90 से कम है, बट यहां देखोगे ना ये एग्जैक्ट 90 डिग्री है। एक और चीज, पैरेलल लाइन का सिंबल ये होता है, ध्यान रखना, ये पैरेलल का सिंबल है, ठीक है। पॉइंट ये है, ये लाइन है, ये लाइन सेगमेंट है, ये रे है, ये प्लेन है, ठीक है। सबका एक बेसिकली डायग्राम होता है, सिंबल होता है, मैंने सबका बना दिया। फिर ये है पैरेलल लाइन। अब आ जाते हैं परपेंडिकुलर लाइन। अगर कभी भी कभी भी दो लाइन एक दूसरे को 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करे, यानी कि जब वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करे यानी टच करे या छुए, तो 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए, तो हम उसे लंबवत रेखाएं या फिर परपेंडिकुलर लाइन बोलेंगे। लाइक this one, देखो ये जहां इंटरसेक्ट हो रहा है ये 90 डिग्री है। जैसे ये एक लाइन है L1, ये है L2, तो हम क्या बोलेंगे, L1 perpendicular to L2। ये जो मैंने अभी सिंबल बना दिया है ना, ये बेसिकली लंबवत रेखाओं का सिंबल होता है। This is symbol of perpendicular lines. Clear है? इसको हम क्या बोलेंगे, परपेंडिकुलर लाइंस। परपेंडिकुलर की खासियत क्या होती है, बेसिकली ये बिल्कुल स्ट्रेट, ठीक है। लास्ट टाइम प्राइम टाइम में भी मैंने बताया था आपको, अगर आप में से किसी ने गैंग्स ऑफ वासेपुर देखी है तो उसमें एक बंदे का नाम रहता है टेंजेंट और एक होता है परपेंडिकुलर, ठीक है। अगर किसी को दुख दर्द देना है तो बस गले से छू के ब्लेड निकाल देना, तो उसको हम बोलेंगे टेंजेंट। उस मूवी का बता रहा हूं मैं तुम्हें। और अगर किसी को मारना है तो सीधा करके मारो, 90 डिग्री एंगल बने और गले का नसी खत्म, उसको हम बोलेंगे परपेंडिकुलर लाइंस, ठीक है। तो इसलिए अगर वो मूवी याद है तो परपेंडिकुलर और टेंजेंट, ठीक है। तो उसी से परपेंडिकुलर और टेंजेंट निकला है, मतलब मूवी में लिया है, मूवी से ये नहीं आया है, ध्यान रखना। आई होप परपेंडिकुलर खत्म है। परपेंडिकुलर मतलब ये बिल्कुल 90 डिग्री, ओके, 90 डिग्री बिल्कुल स्ट्रेट, बिल्कुल स्ट्रेट, ठीक है। दीवार 90 डिग्री होता है, पेड़ भी 90 डिग्री होता है, जो बिल्कुल स्ट्रेट हो। खंबा देखते हो 90 डिग्री है, जमीन से 90 डिग्री एंगल बनाता है, जो भी ऐसे स्ट्रेट हो ना वो 90 डिग्री है, ठीक है। नेक्स्ट है कंकरेंट लाइन। कंकरेंट लाइन क्या होता है, जब एक ही पॉइंट से, जैसे मान लो ये एक पॉइंट है, यहां से ये और ये लाइन इंटरसेक्ट हो रही है, एक लाइन मैंने और इंटरसेक्ट कर दिया, एक लाइन और, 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 एक और, एक और, कितना भी कर सकते हैं। एक चीज ध्यान रखना, एक पॉइंट से infinity number of lines pass हो सकता है। कितना? इन्फिनिटी, यानी कितने भी लाइन आप पास कर दो क्या फर्क पड़ता है, ओके। तो जब आप एक ही पॉइंट से बहुत सारे लाइंस गुजरते हैं ना, उन सारे लाइंस को हम बेसिकली कंकरेंट लाइंस कहते हैं। क्या कहते हैं? कंकरेंट लाइंस कहते हैं, यानी समवर्ती रेखाएं। ये बेसिकली एक ही बिंदु से होकर गुजरती है।
ओके, तो इसको हम कंकरेंट लाइन कहेंगे, समवर्ती रेखाएं। आई होप क्लियर है। मैं ज्यादा समझा के आपको कॉम्प्लिकेट नहीं करना चाहता, SSC में जितना सीखना है उतना ही सिखा रहा हूं आपको। अब बात करते हैं कुछ एंगल्स की। वो तो लाइन था अभी तक हमने जो पढ़ा लाइन है, और इस चैप्टर का नाम है Lines And Angles, तो एंगल्स भी तो पढ़ना है ना। सबसे पहला एंगल है एक्यूट एंगल। ओके, सबसे पहला क्या है? एक्यूट एंगल, न्यून कोण। सबसे पहले समझो एंगल्स क्या होता है। तो दो लाइन कभी भी इंटरसेक्ट करता है ना, तो उनके बीच में ना एक इस टाइप से ये फॉर्म हो रही है ना, इसी को हम कोण कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? कोण कहते हैं। जैसे दो लाइन इंटरसेक्ट हुआ एक दूसरे से तो चार एंगल्स बने। कितने? चार एंगल्स बने, तो इन्हीं को हम कोण कहते हैं। अब इन कोण की खासियत क्या होती है कि आइदर ये एक्यूट होता है या राइट होता है या ऑब्ट्यूज होता है। एक्यूट को हिंदी में कहते हैं न्यून, राइट को कहते हैं सम कोण, और ऑब्ट्यूज को कहते हैं अधिकोण, और इसको हम कहते हैं न्यून कोण। अगर एक एंगल समझो, अगर मान लो मैंने ये बनाया, ये मान लो सिक्सटी डिग्री है, ये मैंने बनाया नब्बे डिग्री, और ये मैंने बनाया 120 डिग्री। तीन एंगल बना दिए मैंने यहां पे, अगर गौर से देख रहे हो तो एक साठ, एक नब्बे और एक 120। अगर नब्बे से कम है तो इसको बोलेंगे एक्यूट एंगल, यानी न्यून कोण। न्यून नाम से पता चल रहा है कम, न्यून, नब्बे से कम एक्यूट, नब्बे के बराबर है तो राइट एंगल या फिर समकोण, और अगर नब्बे से ज्यादा है तो अधिकोण यानी ऑब्ट्यूज। अभी हम ट्रायंगल के बारे में बात नहीं कर रहे, अभी हम सिर्फ और सिर्फ एंगल्स के बारे में बात कर रहे हैं। ओके, आई होप क्लियर होगा। एक्यूट, राइट और ऑब्ट्यूज, अधिकोण, ठीक है। नब्बे से कम है तो एक्यूट, नब्बे है तो और राइट, और अगर नब्बे से ज्यादा है तो ऑब्ट्यूज। अब देखो स्ट्रेट एंगल क्या होता है। ये होता है स्ट्रेट एंगल। एक लाइन पे जो एंगल बनता है ना हमेशा, ये देखो ये है स्ट्रेट एंगल, ठीक है। ये क्या है? ये स्ट्रेट एंगल है। क्या है ये? स्ट्रेट एंगल। और स्ट्रेट एंगल जो होता है ना, ये इक्वल टू 180 होता है। ऑब्ट्यूज जो होता है हमेशा ग्रेटर देन 90 होता है, राइट इक्वल टू 90 होता है, और एक्यूट 90 से कम होता है। क्लियर है? आई होप क्लियर होगा यहां तक, ठीक है। एक्यूट हो गया, राइट हो गया, ऑब्ट्यूज हो गया, स्ट्रेट हो गया। अब एक होता है हमारा स्ट्रेट को रेखीय भी कहते हैं हिंदी में, प्रतिवर्ती या फिर रिफ्लेक्स एंगल। देखो रिफ्लेक्स एंगल क्या है, मैंने ये एक एंगल बना दिया मान लो से, अब इसका नाम दे देते हैं ये 70 डिग्री है। ये कितना है? 70 डिग्री है। तो ये तो 70 डिग्री है, बट ये जो है ना, ये ये बेसिकली इसको छोड़कर बाकी उसको हम बोलेंगे रिफ्लेक्स एंगल। क्या बोलेंगे? Reflex angle. तो रिफ्लेक्स एंगल कभी भी निकालना हो आपको 360 माइनस थीटा, जो भी एंगल दे रखा है अगर मैं उसको 360 में से घटा दूं तो रिफ्लेक्स एंगल आ जाएगा। ठीक है, जैसे अगर मुझे 70 का रिफ्लेक्स एंगल क्या होगा? 290। और रिफ्लेक्स एंगल की खासियत होती है ये 90 से ज्यादा ही होता है मोस्ट केसेस में। ठीक है, वैसे तो अगर मान लो एंगल ही दो सौ, तीन सौ है तो ये 60, वैसे ये वाला लगेगा नहीं इसमें। तो रिफ्लेक्स समझ में आ गया होगा, बेसिकली 360 में से अगर ये घटा दोगे, ठीक है, तो वो रिफ्लेक्स एंगल होगा। ओके है, आई होप क्लियर होगा यहां तक। ठीक है, 5 पॉइंट्स हो चुके हैं इसका। आगे देखो, कॉम्प्लीमेंट्री, पूरक। कॉम्प्लीमेंट मतलब होता है एक दूसरे को कंप्लीट करना। ठीक है, वैसे हिंदी में अगर जाओगे ना, जैसे ब्रेड और बटर एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट है, चाय पत्ती और चाय दोनों एक दूसरे के साथ काम करते हैं तो उसको हम कॉम्प्लीमेंट कहते हैं, और अगर अपोजिट काम करते हैं तो सब्स्टिट्यूट। फॉर एग्जांपल चाय के बदले कॉफी पी लो, वो सब्स्टिट्यूट है, ये इकोनॉमिक थोड़ा टर्म है। और अगर चाय है, चाय और चीनी क्या है, दोनों का कॉम्पिटिशन ही है, साथ में चलता है। चीनी की खपत बढ़ी, चाय की बढ़ जाएगी, चाय की बढ़ी, चीनी की बढ़ जाएगी। अब ये मत बोलना कि सर क्या पता लोग चीनी ना पिए, बिना चीनी वाला चाय पिए, तो ऐसी चीजों को नहीं पढ़ते, कुछ चीजों को हम वो रखते हैं इकोनॉमिक्स में। तो कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है, जब दो एंगल, जैसे मान लो एक एंगल एक्स है, एक एंगल वाई है, अगर इनका सम 90 होना तो हम उसे क्या बोलेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री, यानी कि पूरक। उसको क्या बोलेंगे, पूरक कोण। जब दो एंगल का सम 90 डिग्री हो। और सप्लीमेंट क्या होता है, जब दो एंगल का सम 180 हो तो उसको सप्लीमेंट कहते हैं, यानी समपूरक। ये समपूरक हुआ और ये कॉम्प्लीमेंट्री यानी पूरक हुआ। तो पूरक का क्या होता है, x प्लस वाई नब्बे डिग्री होगा और इसमें क्या होगा, x प्लस वाई 180 डिग्री। तो अगर दो एंगल का सम 180 है तो सम कॉम्प्लीमेंट्री, और अगर 90 है तो कॉम्प्लीमेंट्री। अब जैसे ऐसा दे सकता है कि मान लो x की वैल्यू 30 है, बताओ y की वैल्यू कितनी होगी अगर x और y एक दूसरे के पूरक कोण है, ठीक है, यानी दोनों का सम 90 है, तो उस केस में y की वैल्यू 60 आ जाएगी, 90 में से 30 घटा दो। और अगर सप्लीमेंट्री होता तो इसका आंसर 150 आ जाता। आई होप क्लियर होगा यहां तक। अब आ जाते हैं, कॉम्प्लीमेंट सप्लीमेंट हो गया, अब आ जाते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल। ओके, देखो वर्टिकली अपोजिट एंगल का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लो दो लाइन है, ठीक है, दो लाइन है, ये है थीटा और ये है थीटा वन, ठीक है। ध्यान रखना थीटा और थीटा वन जो है ना वो बराबर होगा, ये दोनों बराबर होंगे, इसी को हम बोलेंगे वर्टिकली अपोजिट एंगल। एक उस साइड है और एक इसके अपोजिट है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है, यानी लंबवत विपरीत कोण, लंबवत विपरीत कोण, ठीक है, या फिर विपरीत कोण भी कह सकते हो इसको, सीधा वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। ये इस साइड है, ये इस साइड है, आप देखोगे। ओके, आई होप क्लियर होगा वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या है। और वर्टिकली अपोजिट एंगल की खासियत क्या होती है कि x is equal to y, ठीक है, यानी दोनों बराबर होता है। ओके, फिर आ जाते हैं एडजेसेंट। देखो एडजेसेंट बोले तो आसन्न कोण, आसन्न बोले तो जो साथ में बैठा हुआ है, आसन मतलब होता है बैठना। अब पता नहीं आप लोग सुने होंगे नहीं सुने होंगे, हमारे यहाँ तो लैंग्वेज में भी है, आसन पे बैठने के लिए बोलते हैं, आसन यानी जिस पे बैठना, बगल में बैठना। ओके, तो एडजेसेंट एंगल होता है साथ साथ, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये थीटा है और ये मैंने वाई कर दिया, ठीक है, तो थीटा और वाई एडजेसेंट एंगल है, ध्यान रखना आसन्न कोण है। या फिर y और थीटा वन क्या है, एडजेसेंट एंगल है। अगर मैं यहां z लग दूं तो y और थीटा और z क्या है, एडजेसेंट एंगल है। किसी भी एंगल का ना, किसी भी एंगल का मैक्सिमम दो ही एडजेसेंट एंगल हो सकते हैं, ध्यान रखना, साथ में दो ही बैठ सकता है, एक इस साइड एक इस साइड, उसके बाद वाला नहीं होता, ध्यान रखना। थीटा का थीटा वन नहीं है एडजेसेंट एंगल, ये वर्टिकली अपोजिट है, लेकिन y और थीटा एडजेसेंट है, थीटा और z adjacent है, y और z नहीं है, ध्यान रखना। एडजेसेंट होता है बिल्कुल जो साथ साथ होता है, ओके, साथ साथ, ओके, और हर एंगल के दो ही हो सकते हैं मैक्सिमम। आसन्न कोण, ये भी क्लियर। फिर आ जाता है लीनियर पेयर। अब देखो लीनियर पेयर क्या है, अभी मैंने आपको ना एक स्ट्रेट एंगल बताया था, ये एक सीधी लाइन है, अब इस पे मैंने ये एंगल एक लाइन खींच दिया, ठीक है। अब देखो इस लाइन पे दो एंगल बन रहा है, एक एक्स और एक वाई, तो इसको बोलेंगे लीनियर पेयर। क्या बोलेंगे इसको, लीनियर पेयर। और इस केस में होगा क्या, x प्लस वाई जो है ये 180 के बराबर होगा, क्योंकि ये देखो ये है स्ट्रेट एंगल, स्ट्रेट एंगल का सम 180 होता है, और उसी पे आपने दो एंगल बना दिए एक्स और वाई, तो उसका सम 180 होगा। अब ऐसे ही देख लो, अगर मान लो मैंने यहां पे एक एक्स बना दिया, ये मैंने वाई बना दिया, ये मैंने जेड बना दिया और ये मैंने डब्ल्यू बना दिया। अब देखो यहां चार चार एंगल बना दिए, लेकिन सब है तो एक ही लाइन पे ना, ये सब एक ही लाइन पे है ना, तो हम इन सबको लीनियर पेयर बोलेंगे। और लीनियर पेयर का मतलब है x plus y plus z plus w is equal to 180। एक चीज और बोलना भूल गया, आई होप आपने नोट्स वाली कॉपी अपने साथ में रखी हुई है, क्योंकि मैं इसका पीडीएफ नहीं देने वाला, ठीक है। इसका पीडीएफ मिलेगा भी कैसे, मैं खुद मिटा के लिख देता हूं, तो पीडीएफ मैं कैसे दूंगा इसका, ठीक है। तो क्लासेस की पीडीएफ नहीं होती और आने वाले बैचेस में भी मैं नहीं देने वाला हूं क्लासेस का पीडीएफ, बिकॉज आई वांट कि आप उसे खुद से करो, ओके। और बच्चा करेगा तभी सीखेगा, मैथ सीख, सीखने के लिए आए हो, देखने के लिए नहीं, तो इसलिए हाथ चलाते रहो अपने साथ, ठीक है, मतलब मेरे साथ। आई होप लीनियर पेयर समझ में आ गया होगा। जब एक ही लाइन पे एंगल बन रहा होगा तो हम उसको लीनियर पेयर बोलेंगे। तो x प्लस वाई भी 180 है, x plus y plus z plus w भी 180 है। तो जितने भी पेयर होंगे ना उन सबका सम 180 होगा, किसमें, लीनियर पेयर में। आई होप क्लियर होगा। इसको हम रेखीय युग्म कहते हैं, हिंदी में रेखीय युग्म कहते हैं। एंगल बाइसेक्टर देखो क्या है, जिसको हम कोण द्वि द्वि विभाजक भी बोलते हैं। देखो जब कोई कोण को दो बराबर पार्ट में डिवाइड करता है, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने क्या किया, ये एंगल बना दिया 70 डिग्री, क्या बना दिया 70 डिग्री। फिर मैंने क्या किया, इसको ऐसे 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 करके एक और लाइन खींच दिया, ठीक है। अब ये जो लाइन है ना, ये ये 35 डिग्री बन जाता है और ये 35 डिग्री बन जाता है। ये L1 है, ये L2 है और ये L3 है, यानी लाइन 3 है। अब देखो ये जो L3 है ना, ये क्या कर रहा है, इस एंगल को ना बाइसेक्ट कर रहा है, यानी बांट रहा है, दो बराबर भागों में बांट रहा है, सिर्फ बांट नहीं रहा है, ये दो बराबर भागों में बांट रहा है, 35 35। तो इसको हम बोलेंगे एंगल बाइसेक्टर, ओके, यानी कोण द्विविभाजक, जो इसको दो बराबर पार्ट में डिवाइड करे उसी को हम एंगल बाइसेक्टर कहते हैं। आई होप यहां तक क्लियर होगा। तो अभी तक आप देखोगे कुल मिला के 11 और 8 19 कंसेप्ट पढ़ लिए हैं अभी तक हमने, पता भी नहीं चला, ओके। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज पढ़ने वाले हैं और पूरा लाइंस एंड एंगल्स इसी पे बेस्ड है, ठीक है। पूरा लाइंस एंड एंगल्स आप मान लो इसी पे बेस्ड है। समझना क्या है इसको बाद में देखना, पहले ये जो मैं दिखा रहा हूं वो देखना। मान के चलो ये एक लाइन है, एक और दो लाइन है, ठीक है, ये दो लाइन है। जब दो लाइन को एक तीसरा लाइन इंटरसेक्ट करे, ठीक है, तो इसको हम ट्रांसवर्सल लाइन कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? ट्रांसवर्सल लाइन, यानी एक ऐसी लाइन जो दो लाइन को इंटरसेक्ट करे। और कौन से दो लाइन? ये कोई भी दो लाइन हो सकता है, ठीक है, ये कोई भी दो लाइन हो सकता है, ठीक है। मोस्टली ये पैरेलल लाइंस होते हैं, ठीक है, ये मेनली पैरेलल लाइंस होते हैं ज्यादातर केस में, ठीक है। बाकी इसको हम ट्रांसवर्सल बोलेंगे, ठीक है। तो when two parallel line intersected by a transversal line, तो जब ये दो पैरेलल लाइंस एक ट्रांसवर्सल लाइन से इंटरसेक्ट होता है तो कुछ थ्योरम्स बनते हैं, कुछ थ्योरम्स बनते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे ये है, इसको मैं नाम दे देता हूं, ये एक्स है, ये Y है, ये Z है, ये W है, कोई दिक्कत? ये A है, ये B है, ये C है और ये D है। ओके, आई होप यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखो, अगर आप इन दो फिगर को देख रहे हो, ये दो लाइन के अंदर जो बन रहा है ना, B, Z, W और A, ये सब क्या है, ये अंदर बन रहा है, तो इसको हम बोलेंगे इंटीरियर एंगल, यानी आंतरिक। ठीक है, इन सबको हम क्या बोलेंगे, इंटीरियर एंगल। इंटीरियर एंगल जो अंदर है, जो अंदर है। ओके, आई होप क्लियर होगा इंटीरियर क्या है। ठीक है, इंटीरियर आ जाएगा बेसिकली Z, W, B और A। Z, W, B और A, ये क्या है, ये इंटीरियर एंगल है। एक्सटीरियर हो गया जो बाहर है, Y, X, C, D। ठीक है, बाहर कौन कौन सा आ जाता है, Y, X, C और D। और इसमें इंटीरियर में क्या आ जाएगा, A, B, Z, W। Okay, I hope यहां तक क्लियर होगा। ठीक है, एक्सटीरियर इंटीरियर समझ में आ चुका है। अब देखो करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होता है, संगत कोण। संगत करस्पॉन्डिंग का थोड़ा थोड़ा मतलब होता है सिमिलर टाइप का, यानी कि देखो अगर आप x को और a को देखते हो ना, x और a को देखते हो, ये दोनों आपको दिखेंगे एक जैसे ही, या फिर y और b, z या c, w या d, ये सब क्या है, these are corresponding angle. Corresponding बोले तो जो मेरी पोजीशन x की यहां पे है ना, वही पोजीशन a की है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल्स। और करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल, ये चीज ध्यान रखना, ये क्या होता है, ये इक्वल होता है। करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या है, इक्वल होता है, याद रहेगा। करस्पॉन्डिंग एंगल क्या है, इक्वल होता है। फॉर एग्जांपल अगर मान लो ये 30 है तो ये भी 30 होगा, ओके है। अगर ये 30 है तो ये भी 30 होगा, करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल. ठीक है, आई होप यहां तक क्लियर होगा। अभी हम 15 क्वेश्चंस करने के बाद ये सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। बहुत प्यार से, बहुत स्लोली स्लोली करवाऊंगा, आराम आराम से सब क्लियर हो जाएगा। ठीक है, इतना बच्चे से करवाऊंगा ना, इतना बेसिक से, यही नहीं बाकी भी जो वो है सब क्लियर हो जाएगा, बस आप सुनते रहना। करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होता है, इक्वल होता है। तो जैसे एक्स और ए, डब्ल्यू और डी, जेड और सी, बी और Y, these are corresponding angles, और करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल, याद रहेगा। तो करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होगा, एक्स ए के साथ, Y B के साथ, Z C के साथ और W D के साथ, तो they are corresponding angles. Okay, I hope clear होगा, ठीक है। फिर आ जाते हैं ऑल्टरनेट एंगल्स, ठीक है। आप इसको समझो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ज्यादातर इसी का काम आएगा। ऑल्टरनेट एंगल्स क्या होता है, जैसे देखो ये Z है, ठीक है, ये Z है, जैसे ये इधर बन रहा है ना, जो इस इधर बन रहा है ना, ये ऑल्टरनेट है। ये क्या है, Z और A क्या है, दे आर ऑल्टरनेट एंगल, ठीक है। ऑल्टरनेट इंटीरियर बोलेंगे इसको हम, Z और A, ये ऑल्टरनेट एंगल है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ये और ये बना दिया, तो ये इसका ऑल्टरनेट है, ठीक है, ये इसका, ये इसका ऑल्टरनेट है, ओके है, और ये भी इसका ऑल्टरनेट है, ध्यान रखना, और ये इसका ऑल्टरनेट है, बट ये जो है ना ये एक्सटीरियर है, और ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल का काम नहीं होता, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल का ही काम होता है, ओके। तो ऑल्टरनेट इंटीरियर में क्या हो जाएगा, Z बेसिकली A W का B के साथ, और alternate interior angles are equal, ये भी इक्वल होता है। क्या होता है ये, ये भी इक्वल होता है। अब आप देखोगे कि हम कैसे कैसे इन सब का ना रिलेशनशिप निकाल सकते हैं। ये चारों टर्म्स आपने पढ़ लिए हैं। अब देखो मैं एक फिगर बनाता हूं, फिर उसके बाद देखना कैसे कैसे सब कुछ चेंज होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ये एक फिगर बना दिया, ओके, कोई भी एक एंगल का नाम दे देते हैं, फॉर एग्जांपल ये, ये 30 है। अब मैं ना इससे सारे एंगल्स निकाल सकता हूं। देखो कैसे, समझना, ये दे रखा है 30। सबसे पहले एक बात बताओ, ये सीधी लाइन जा रही है ना, ये सीधी लाइन है, या फिर मान लो ये वाली सीधी लाइन है, है ना, है ना। तो अगर ये 30 है तो ये कितना होगा, अगर ये 30 है तो ये कितना हो जाएगा, 150, क्योंकि बेसिकली इनका सम 180 होता है, ओके, सम 180 होता है। अब देखो ये 30 है तो ये भी 30, ये करस्पॉन्डिंग एंगल है, ये 30, 30 का करस्पॉन्डिंग एंगल है। अगर ये 30 है तो ये भी 30 है, क्योंकि ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स है, और ऑल्टरनेट इंटीरियर आर, आर इक्वल, या इसको आप वर्टिकली अपोजिट भी कह सकते हो, वर्टिकली एक दूसरे से अपोजिट भी है, तो उसी से भी 30 है। अब एक बात बताओ, ये 30 है, ये भी 30 है, ये 150 है तो ये भी 150 है, क्यों? क्योंकि ये करस्पॉन्डिंग एंगल है, या यहां लीनियर पेयर लगा दो। अब ये 30 है तो ये भी 30 होगा, ये भी करस्पॉन्डिंग एंगल है। और देखो ये 150 है तो ये भी 150 होगा, क्यों? क्योंकि ये करस्पॉन्डिंग एक्सटीरियर एंगल है, और करस्पॉन्डिंग एक्सटीरियर एंगल भी 180 बराबर ही होता है। तो कुल मिला के ऐसे क्वेश्चंस बार बार दिखेंगे आपको, पूरा लाइंस एंड एंगल्स इसी डायग्राम पे बेस्ड है, इसी डायग्राम पे बेस्ड है। एक दो टर्म दे देगा, बाकी आपको निकालना होगा, और कैसे निकालेंगे ये मैं आपको बताऊंगा, उसके लिए आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना, ठीक है। 30 मिनट आपने थ्योरी को दे दिया है, इनफ है।
अब हम क्वेश्चन स्टार्ट कर सकते हैं, स्लोली स्लोली करेंगे और क्वेश्चंस अच्छे हैं सारे के सारे, मतलब कोई ऐसा लल्लू पंजू क्वेश्चन नहीं है, सारे क्वेश्चंस बहुत ही बेहतरीन है। अब जैसे इसी क्वेश्चन में देख लो, हमें ना x की वैल्यू निकालनी है। क्या करना है हमें? X की वैल्यू निकालनी है। आपको डायग्राम देखना है, जब कभी भी डायग्राम आ जाए डायग्राम को देखो, हमें x की वैल्यू निकालनी है। अब कैसे निकालोगे देखो, ए बी क्या है, ये एक लाइन है और बेसिकली ये उस पे दो इस टाइप से फिगर बना दिया गया है। और मैं हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था, ये क्या है, ये लीनियर पेयर है। जब एक ही लाइन पे दो तीन चार पांच कितने भी एंगल्स बना दो, उनका लीनियर, उनको हम बोलेंगे लीनियर एंगल। और लीनियर, लीनियर पेयर की खासियत क्या होती है कि उनका जो सम होता है ना वो 180 होता है। क्यों है ऐसा? क्योंकि ये लीनियर पेयर है, ठीक है, जिसको हम रेखीय युग्म भी कहते हैं हिंदी में। तो लीनियर पेयर है, तो 5x plus 4x 180, 9x is equal to 180 और x is equal to 180 by 9, 20 degree is your answer. First का सी। आई होप क्लियर होगा। सेकंड क्वेश्चन भी देखोगे बिल्कुल वैसा ही है, 5x plus 12 है एक एंगल और एक एंगल है 3x, तो इनका सम तो 180 होना चाहिए। तो अगर मैं इनको ऐड कर दूं तो सीधा लिख सकता हूं 8x plus 12 should be equal to 180, so 8x is equal to 168 और x is equal to 21। Okay है, आई होप यहां तक आपको दिक्कत नहीं होगी। फर्स्ट का सी आंसर है। देखो अब देखो इस क्वेश्चन में ना हमें x प्लस वाई निकालना है। देखो क्या दे रखा है, in the following figure A B is a straight line, ये एक स्ट्रेट लाइन है, बाकी कोई स्ट्रेट नहीं है, दिखने पे नहीं जा रहा है, जो लिखा है वही। हमें बेसिकली x प्लस वाई निकालना है। दैट मींस कि अगर मुझे x प्लस वाई पता हो तो हम बाकी सब कर देंगे। सबसे पहले तो ये देखो कैसे कैसे निकाला जा सकता है। अगर मैं ए बी एक लाइन है, अगर ए बी एक लाइन है और ए बी के ऊपर देखूं मैं तो क्या दे रखा है, 90 प्लस 2x प्लस वाई, ये किसके इक्वल होना चाहिए, ये 180 के इक्वल होना चाहिए। ये लीनियर पेयर है ना, सो व्हाट वी कैन से कि 2x plus y is equal to 180। Clear है, ये हमने AB का ऊपर देखा है। अब अगर मैं AB के नीचे देखूं तो ये भी तो लीनियर पेयर है ना, ऊपर ऊपर थोड़ी ना होता, नीचे भी होता है। सो व्हाट वी कैन से कि 3x plus 105 is equal to 180। क्यों ऐसा ही है ना, 3x प्लस 105 180 के इक्वल है। ओके, तो 3x is equal to 75, x is equal to 25। x की वैल्यू तो आ गई है, हमें चाहिए x प्लस वाई यानी 25 प्लस y। y कैसे निकलेगा, देखो x की वैल्यू 25 है, यहां पुट कर दो, 50 plus y is equal to 90 था ये 90, y की वैल्यू आ जाएगी 40। Y कितना आ गया 40। 45 plus 40, 65 is your answer. Okay है, ये इस तरीके से निकलता है, दिखने में बस टफ रहता है, होते नहीं है। अब देखो ये जो फिगर दे रखा है ना, उसमें दे रखा B O P two X है। देखो ये बी है, ये ओ है, ये पी है, ये टू एक्स है, ठीक है। और ओ सी जो है और A O P two Y है, A O P two Y है, यानी ये जो है ये टू वाई है और ये टू एक्स है। और जो सी ओ है ये वाली लाइन और ओ डी जो है ना, ये इनको बाइसेक्ट कर रहा है। बाइसेक्ट यानी दो बराबर पार्ट में डिवाइड कर रहा है। आपसे क्या पूछा है? आपसे सिंपल सी ओ डी पूछा है। देखो सी ओ डी आपसे पूछा है ये वाला एंगल, क्या पूछा है? ये वाला एंगल पूछा है, ध्यान रखना। ओके, तो इस वाले में देखो ये एक्स है, ये वाई है, तो कुल मिला के हमसे पूछा गया बताओ भैया एक्स प्लस वाई कितना होगा, यही पूछा आपसे। ओके, एक बात बताओ ए बी क्या है? ए बी एक लाइन है, ठीक है, ए बी बेसिकली एक लाइन है, ठीक है, लाइन है जिसमें से बेसिकली आप कह सकते हो कि उससे ऊपर जितने भी एंगल बन रहे हैं उन, उनका सम 180 होना चाहिए, क्योंकि लीनियर पेयर हो गया। तो x plus x two x, y plus y two y should be equal to 180। अब दो अगर मैं कॉमन ले लूं तो x प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी 90। यही तो पूछा था आपसे, आपसे एक्चुअली में x प्लस वाई ही पूछा गया था। क्या पूछा गया था? x प्लस वाई ही पूछा गया था। अब इस क्वेश्चन में देखो हमसे क्या पूछा है, कुछ चीजें दे रखी है। देखो सबसे पहले जो दे रखी है ना, क्वेश्चन को छोड़ो, हम क्या क्या निकाल सकते हैं। देखो ये 40 है तो ये भी 40 होगा, ये 31 है तो ये भी 31 होगा। क्लियर है? अब एक बात बताओ, ए बी एक लाइन है, अगर ए बी एक लाइन है तो इससे ऊपर तो लीनियर पेयर बनेगा ना। दैट मींस कि ये वाला एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन सबका सम कितना होगा 180 होगा। सो what we can say कि 31 प्लस में x मान लेता हूं, प्लस में 40 is equal to 180, so x is equal to 109। ये कितना आ गया 109। क्लियर है? ये मैंने अपनी मर्जी से निकाल दिया। अब देखो ये 109 है, ये अपोजिट है तो ये भी 109 होगा। तो अब हमने चार सारे एंगल्स निकाल दिए हैं, ठीक है, कुल मिला के छह के छह एंगल्स निकाल दिए। अब इसने जो भी पूछा हम जवाब दे देंगे। एग्जाम में सिर्फ क्वेश्चन पे जाना, अभी तो हम सीख रहे हैं। हमसे पूछा बीओसी, देखो बीओसी का मतलब क्या है, बीओसी हमसे पूछा है ये, तो कैसे निकलेगा? ये 109 है, ये 40 है, दोनों को ऐड कर दो, 149 इज योर आंसर। कितना आसान है क्वेश्चन, मतलब लाइन पूरा ज्योमेट्री आपको आसान लगने वाला है।
सिक्स्थ क्वेश्चन इनकम्प्लीट है तो हमने उसको हटा दिया। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, ये क्या कह रहा है कि अगर 2x प्लस सेवनटीन और x प्लस फोर कॉम्प्लीमेंट्री है तो बताओ x की वैल्यू कितनी है। कॉम्प्लीमेंट्री बोले तो पूरक। दो एंगल दे रखा है, एक एंगल है 2x प्लस फोर्टीन सॉरी सेवनटीन और दूसरा एंगल क्या है x प्लस फोर। ये क्या है, दे आर कॉम्प्लीमेंट्री, ये लोग पूरक कोण है। तो पूरक कोण का सम कितना होता है, आप बोलोगे सर 90 डिग्री होता है, तो दोनों का सम 90 होना चाहिए। ऐड कर दो तो 3x plus twenty one is equal to ninety, 3x is equal to sixty nine, x is equal to twenty three degree. X की वैल्यू पूछी थी ना आपसे, 23 इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट में देखो, सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट सेम क्वेश्चन है, बस इसमें कॉम्प्लीमेंट्री की जगह सप्लीमेंट्री दे रखा है। तो सप्लीमेंट्री में दो एंगल का सम 180 होता है, यानी कि 5y plus sixty two plus twenty two plus y, यानी ये दोनों एंगल का जो सम है ये कितना होगा, 180 होगा। अब निकाल सकते हैं 5y plus y six y plus eighty four is equal to one eighty, six y is equal to ninety six, y is equal to sixteen. यही पूछा गया था आपसे। नाइन्थ क्वेश्चन देखो क्या है, अगर दो supplementary angles, if two supplementary angles are in the ratio 13 and 5, देखो दो सप्लीमेंट्री एंगल है, एक है 13 और एक है 5, तो बताओ कि ग्रेटर एंगल क्या है। अगर देखो हम हमसे पूछे तो सप्लीमेंट सप्लीमेंट्री एंगल का सम कितना होता है 180, कितना होता है 180, बट इनका देखो तो ये कह रहे हैं एक 13 है और एक 5 है। ये लोग क्या कह रहे हैं, एक 13 है और एक 5 है, यानी इनके अकॉर्डिंग सम कितना है 18, इनके अकॉर्डिंग सम कितना है 18, हमारे अकॉर्डिंग कितना होना चाहिए 180। तो कह सकते हो कि 180 वैल्यू है 18 की। आपसे पूछा गया है बताओ कि इसमें से बड़ा एंगल कौन सा है, तो ऑब्वियस सी बात है 13 बड़ा एंगल है, तो कट करोगे 130 आ जाएगा, ठीक है। या इसको ऐसे भी कर सकते थे कि 13x मान लो, 5x मान लो, 180 के इक्वल होगा और फिर 13x की वैल्यू निकाल दोगे, ठीक है।
एक कोण अपने पूरक के आधे से 30 डिग्री अधिक, आधा, आ, से 30 डिग्री अधिक है, तो कोण को डिग्री में ज्ञात करो। तो देख क्या कह रहा है, एक एंगल है वो बेसिकली 30 डिग्री ज्यादा है अपने दूसरे कॉम्प्लीमेंट के आधे से। जैसे दो एंगल होता है ना, मान के चलो पहला और दूसरा, ओके। जो पहला एंगल है ना, मान लो पहला एंगल है वो दूसरे के एंगल के हाफ से 30 डिग्री है। जैसे दूसरे एंगल को अगर मान लो मैं 2a मान लेता हूं, क्यों माना मैंने 2a? ताकि हाफ करना आसान हो। तो पहला एंगल जो है ना, इसके आधे से 30 डिग्री ज्यादा है, ठीक है, आधे से 30 डिग्री ज्यादा है, तो ये 2a है, तो a प्लस थर्टी। अब बताओ, क्योंकि ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट है, दैट मींस अगर ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट है, दैट मींस कि इनका सम 90 होना चाहिए। दैट मींस कि 3a is equal to 60 होना चाहिए और a की वैल्यू 20 होना चाहिए। A की वैल्यू 20 हुई तो पहला एंगल 50 और एक 40। क्या पूछा है? Find the angle in degree. आपसे कौन सा एंगल पूछा है? पहला एंगल पूछा है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, एक ही एंगल की बात कर रहा है तो 50 डिग्री आ जाएगा। आई होप क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर 11वां देखो। आहा, इसमें भी डायग्राम नहीं है, जस्ट हैंग ऑन। 11वां क्वेश्चन को मैं कंप्लीट करता हूं डायग्राम दिखा के। In the given diagram A B parallel to G H, दो मिनट देना, स्वास्तिक, ठीक है, ये दे रखा है। In the given diagram A B parallel to, अच्छा इसका लाइन भी, नाम भी तो है, ये ए बी है, ये सी है, ये डी है, ये ई है, ये एफ है, ये जी है, ये एच है और ये आई है, ठीक है। अब देखो इसने क्या दे रखा है, in the given diagram A B parallel to G H parallel to D and G F parallel to B D. देखो ए बी जो है ना, ए बी ये किससे पैरेलल है, जी एच से। देखो जी एच कहां है, सबसे पहले तो ये जी है, ये एच है, तो ये भी इससे पैरेलल है, ध्यान रखना। और किससे पैरेलल है, डी ई से, ये भी इससे पैरेलल है। ये तीनों पैरेलल है एक दूसरे से, ठीक है, दोनों एक दूसरे से पैरेलल है। उसके अलावा जीएफ और बीडी भी पैरेलल है, यानी जीएफ और बीडी भी पैरेलल है और एच आई भी पैरेलल है, यानी कि ये, ये और ये पैरेलल है, ये, ये और ये पैरेलल है। बेसिकली तीनों लाइन में है, इधर ये, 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 ये तीनों लाइन में है, ये, ये और ये भी लाइन में है। हम क्या करते हैं, इस फिगर को ना थोड़ा आगे बढ़ा देते हैं, जैसे इसको मैंने ऐसे बढ़ा दिया, ठीक है, और कहां बढ़ाना है, इसको भी इधर बढ़ा देते हैं और इसको भी इधर बढ़ा देते हैं, इसको भी इधर बढ़ा देते हैं। कोई दिक्कत तो नहीं है आप लोगों को, बढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैंने एक तरह से सब कर दिया। अब देखो ये तीनों पैरेलल, ये तीनों पैरेलल, ठीक है। अब दे क्या रखा है, F G C A T दे रखा है, समझना, दे क्या रखा है, ये एफ है, ये जी है, ये सी है, ये दे रखा है ए टी। एक बात बताओ, अब देखो इससे क्या क्या निकल सकता है, ये 80 है तो ये भी 80 होगा, ये अगर 80 है तो ये भी 80 होगा। एक और चीज देखो, ये 60 है तो ये 120 होगा। ध्यान रखना ये जो इंटीरियर एंगल होता है ना, उनका सम 180 होता है। इंटीरियर एंगल, इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है, 180 होता है। तो ये अगर 80 है तो ये 100 होगा। अब ये 100 है तो ये 80 होगा, क्योंकि ये देखो लीनियर पेयर है, ये अपोजिट है तो 100, ये 80, ठीक है, ये 100, ठीक है, ये 80, ये 100। अब देख रहे हो इससे सारे एंगल्स निकल जाएंगे, सिर्फ एक एंगल से सब कुछ निकल सकता है। आपसे बस पूछा है बताओ सी एच आई कितना होगा। तो सबसे पहले देखो ये रहा सी, ये रहा एच, ये रहा आई। आपसे पूछा है ये वाला एंगल, तो क्योंकि ये 100 है तो ये 80 होगा। इंटीरियर एंगल का सम 180 होता है। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को खत्म करोगे। दिखने में टफ हो सकता है बट ये होते नहीं है। लाइंस एंड एंगल्स में टफ क्वेश्चन नहीं होता है, ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं है जो इसमें विड्रॉ मतलब नहीं बना सकते हो। देखो अगला क्वेश्चन क्या क्या रखा है, इसमें भी एक फिगर है, A B C D E F G H, ठीक है। और दे क्या रखा है, ये 50 दे रखा है, सीई 30 दे रखा है और ये 40 दे रखा है, ठीक है। A B C D E F G H ये सब पैरेलल है। बी एच दे रखा है कितना, 100, ठीक है। बी एच कितना दे रखा है, 100। ध्यान रखना बी और एच ये पूरा कितना है, 100। आपसे पूछा बताओ भैया डी एफ कितना होगा, ये कितना होगा, ठीक है। वैसे बेसिकली आप ट्रायंगल में इस चैप्टर को और डिटेल में पढ़ोगे। जैसे ये देखो, ये 50 है, ये 30 है, ये 40 है, ओके। और ये सारे क्या है, ये पैरेलल लाइंस है। तो इनका भी जो रेशियो होगा ना, इन तीनों का भी जो रेशियो होगा ना, ये वही यही होगा, 5, 3 और 4। क्लियर है, यही होगा। मतलब जो इनका रेशियो है ना 50, 30, 40, यही रेशियो होगा। हो सकता है सेम ना हो, हो एक चीज ध्यान रखना, साइड मतलब जरूरी नहीं जितना ये है उतना ये होगा, क्योंकि ये और ये भी तो बराबर नहीं है ना। बट एक चीज ध्यान रखना, इसका और इसका जो रेशियो होगा वो इनका और इसके रेशियो के बराबर होगा, ठीक है। तो इनका रेशियो भी सेम होगा। तो कुल मिलाकर अगर देखोगे तो 5 3 4, यानी ये जो 100 है इसको हमें पहले 12 से डिवाइड करना पड़ेगा, और क्योंकि डीएफ निकालना है तो डीएफ की वैल्यू कितनी है, 3 है। तो 3 कैसे निकालो, 4, 100 बाय 4, 25 इज योर आंसर, ठीक है। दिखने में टफ हो सकता है बट होते नहीं है, मैंने बताया था ना ये क्वेश्चन टफ नहीं होते हैं, ठीक है। ट्रायंगल में पढ़ोगे डिटेल में। अब इसमें देखो 65 degree 50 minute, 60 degree, 65 degree 50 minute, okay. इसका बेसिकली आपसे पूछा गया है कि बताओ कॉम्प्लीमेंट एंगल कितना होगा। तो बेसिकली एंगल जो होता है ना वो ऐसे होता है, हमेशा एंगल को ऐसे पढ़ा जाता है, 30 डिग्री 50 मिनट 60 सेकेंड, या मान लो 50 सेकेंड। पहला डिग्री होता है, मिनट होता है, फिर सेकेंड होता है, ठीक है, इस तरीके से होता है। 60 सेकेंड एक मिनट के बराबर होता है, 60 मिनट एक डिग्री के बराबर होता है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो करोगे क्या, ये 65 डिग्री 50 मिनट है, ये हमने हाई उसमें भी किया था ट्रिग्नोमेट्री में, अगर याद हो रेडियन और डिग्री में। तो सबसे पहले देखो 180 में से, सॉरी क्या पूछा, कॉम्प्लीमेंट, तो कॉम्प्लीमेंट में सम कितना होता है, यानी दिस एंगल प्लस में this is equal to 90, so x should be 90 minus 65 50 degree minute, ठीक है। अब देखो 90, 90 को ना मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, 89 degree 60 minute minus 65 degree 50 minute लिख सकता हूं ना, ठीक है, क्योंकि मिनट से मिनट को हटाएंगे। अगर सेकंड होता तो हम यहां लिखते 88 डिग्री 60 मिनट 60 सेकंड। अब देखो 89 में से 65 घटाया 24 डिग्री, 60 में से 10 घटाओगे तो 10 मिनट, 24 डिग्री 10 मिनट इज योर आंसर।
इस तरीके से निकलेगा, इतना आसानी से निकल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखो, ऐसे ही बोला है सप्लीमेंट में, सेम क्वेश्चन है बट यहां पे क्या दे रखा है, सप्लीमेंट। यहां क्या दे रखा है, supplement, the supplement of 120 degree, uh, 123 degree 45 minute. तो सेम देखो 123 डिग्री प्लस में 45 minute is equal to, sorry plus में x is equal to 179 degree 60 minute. Minute में एक ही होता है, क्लियर है। 180 डिग्री को मैंने 179 डिग्री और 60 मिनट लिख दिया, क्या फर्क पड़ता है। अब देखो x is equal to जब आप घटाओगे तो 179 में 123 घटाओगे क्या आ जाएगा, 56 डिग्री, और जब 60 में से 45 घटाओगे तो क्या बचेगा, 15। तो 56 degree 15 minute is your answer. Question number 15 देखो क्या है, दो एंगल्स है वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है, तो बताओ दोनों एंगल क्या है। Then each angle is a right angle. क्या दोनों राइट एंगल हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं। एक राइट एंगल 90 होता है तो दो मिलके तो 180 हो जाएगा। क्या ऑब्ट्यूज एंगल हो सकता है? नहीं भैया, दोनों का तो सम ही 90 है। क्या सप्लीमेंट्री हो सकता है? नहीं। अरे कॉम्प्लीमेंट है तो सप्लीमेंट कैसे होगा? तो क्या होगा, एक्यूट एंगल। देखो दो एंगल का सम अगर 90 है ना तो ऑब्वियस सी बात है दोनों के दोनों 90 से कम है, दोनों के दोनों 90 से कम है, तभी तो एक्यूट एंगल है ना। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो क्लास यहीं खत्म होता है, लेकिन छठा क्वेश्चन एक था जिसका फिगर नहीं था, एक बार हम सिक्स्थ क्वेश्चन भी देख लेते हैं। आ, आ, बट सिक्स्थ क्वेश्चन का तो फिगर अभी भी नहीं मिलेगा, मिलेगा मिलेगा, दो मिनट देना मुझे, क्योंकि मैंने फोन दे दिया ना। क्लासेस के बीच में वैसे हमारे डिस्टर्बेंस रहती नहीं है, बट कभी कभी तो चल सकता है। अमर, हम्म, इसमें भी नहीं है।
हेलो हेलो हेलो, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, बेसिकली एक फिगर है, पहले मैं वो डायग्राम बना देता हूं आपको। ए बी सी डी और ये है ओ, ये x है, ये फोर वाई है, ये टू वाई है और ये थ्री एक्स है। आपसे क्या पूछा है, x की वैल्यू 36 डिग्री है तो बताओ y कितना होगा। ठीक है, चार ऑप्शन दे रखा है, 36 डिग्री, 16 डिग्री, 12 डिग्री और 42 डिग्री, ये चार ऑप्शंस दे रखे हैं। ठीक है, अब देखो क्या होगा इसका आंसर, कितना आसान है। सबसे पहले देखो ये क्या बन रहा है, अगर इस साइड x की वैल्यू 36 ऑलरेडी दे रखा है, अगर ये 36 है, कितना आसान है, तो x प्लस फोर वाई, क्योंकि ये एक लाइन है, क्योंकि ये एक लाइन है, ठीक है, ये एक सीधी लाइन है, तो x प्लस फोर वाई किसके इक्वल होगा, x प्लस फोर वाई इक्वल होगा 180 के। x की वैल्यू 30 है तो four y one forty four, so y is equal to चार आ, से कट करो, चार तिया बारह, चार छह छब्बीस, thirty six degree is your answer. हालांकि क्वेश्चन बहुत टफ नहीं था, मतलब इजी ही था, x की वैल्यू डायरेक्ट दे रखी है, अगर नहीं भी दिया होता ना तो भी निकाल लेते। पता है कैसे, देखो x plus four y is equal to one eighty degree होगा, और इधर देखो two y plus three x, यानी three x plus two y भी वन एटी डिग्री होगा, ये भी 180 डिग्री होगा। अब देखो अगर मैं इसमें से घटा दूं तो three x minus x, two x minus two y is equal to zero. ना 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 ना, इससे नहीं निकल रहा, two x is equal to two y, नहीं नहीं, यहां से x is equal to y आ रहा है, ठीक है, आ तो गया, देखो x is equal to y इससे भी आ गया, यानी y 36 है तो x भी 36 होगा। ओके, तो ये तो आसान था क्वेश्चन, अगर आ, नहीं भी दिया होता ना x की वैल्यू तो भी हम निकाल सकते थे, क्योंकि इक्वेशन बन रहा था। तो आई होप आपको क्लास अच्छी लगी होगी। जो बच्चे यूट्यूब पे देख रहे हैं प्लीज क्लास क्वेश्चंस, क्लास देखने के बाद लाइंस एंड एंगल्स के जितने भी क्वेश्चंस होंगे बुक्स में उसको सॉल्व कर लेना। और जो आ, हमारे पेड बच्चे हैं प्लीज कोई बुक मत खोलना, जो मेरा शीट है उसी को कर लेना, उसमें 30 क्वेश्चंस है और बहुत लाजवाब क्वेश्चन है, उससे बेहतरीन क्वेश्चन आपको किसी बुक में नहीं मिलेंगे। ओके, कल मैं आपको इन सारे क्वेश्चंस के सोर्स बताऊंगा जहां से मैंने ये क्वेश्चन उठाए हैं, आपको फील होगा कि हम कुछ अच्छा कर रहे हैं। ओके, यानी उस वाले क्लास में, होमवर्क वाली क्लास में। थैंक यू सो मच, मिलता हूं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।